अब इस विद्धियों को अपको स्वागत करते हैं आप सब उमीद है अब सब ठीक होगे है यहीं हमारे चैनल का मौटिफ है उत्देश है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे आपके लाइट को अपने सिलिकॉन जेल शीट से कैसी ठीक कर सकते हैं दोस्तों इस वीडियो में ह आपको बताएंगे कि कैसी सीसा केर सिलिकॉन जेल शीट आपके कैलरट को ठीक कर सकता है और आपको इसको कैसे इस्तिमाल करते हैं करना है और इसके फायदे क्या है इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे लेकिन दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क आप बटन है लाइक बटन है उसको दमान हमेशा हल दे रहा है तो चलिए दोस्तां शुरू करते हैं बिना किसी देरी के इंट्रेस्टिंग इंफॉर्माइटिव वीडियो तो सीसा केर एक स्वेम चिपकने वाली सिलिकॉन जेल शीट है जिसका मुखे उद्देश लाल और अबरे हुए पुराने और नाय निशानों को प्रभावी तरीफे से उपचार के लिए मदद करना है दोस्तों सीसा के सिलिकॉन जेल शीट मेडिकली रूप से विभीन प्रकार के निशानों के सुधार में 90-30 तक प्रभावी थाबित हुई है दोस्तों इसका यूज चिकिस यह बच्यों और एडल्ट पर यूज करने के लिए सुरक्षित है जिससे यह पूरे परिवार के लिए उपयोग थे दोस्तों सीसा केर यूज 20 साल तक के निशान पर भी किया जा सकता है दो-चार महिने के अंदर ही आपकी दोरह सोचा गया निशान इस्थाई हो सकता है और जेल, शीट, नरम और आरम दायक होता है और लगाने में आसान है इसे ज्यादता निशानों पर फिट करने के लिए आकर में काटा जा सकता है टिकाओ और दोबारा इस्तिमाल करने के योग है इसका इस्तिमाल दिन या रात में किया जा सकता हालकि सीसा केर सोयम चिपकने वा लाल और उब्रे हुए निशानों को बनने से रोकने के लिए सीसा केर का यूज किया जा सकता है। जैसे अन्य निशान उपचारों की तुलान बहुत कम दर्ध होता है। जाने में आसाने जैल शीट को हलके साबून से दिन में दो बार साफ किया जाना चाहिए। दोस्तों हम आपको बताएंगे पीचर्ज और बैनिफिट्स। दोस्तों सीसा केर जैल शीट लाल काले उपरिव निशानों को समतल मुलाम और हलका कर देती है। वास्तव में उपचार में सिफ़ दो महीने बाद ही निशानों को हलका और मुलाम होना देखा गया है। दोस्तों निशानों के शारे रिकलक्षनों को बहुत असेच हो सकते हैं। सके अरजेल शिट उबरे उन निशानों की मुटायों खुजली और रंगों भी कम करती है दोस्तों आपकी शरीर पर सालों से जो निशान है उनके बारे में क्या सीसा के अरजेल शिट 30 साल तक की निशानों को उप्छारू में प्रभाविसाविद हुई है दोस्तों निशान हमारे आत्म विश्वास को परभावित कर सकते हैं सीसा के अर जेल शीट निशानाओं को हलका और नरम करने में कार्गर साबित हुई है इसे निशानों के कारण होने वाली जिंता और अन्यम मनों वे क्यानिक परभावों में भी मदद मिल सकती है दोस्तों स्वेंच पकने वाला जो आसान यूज़ करने में आसान है कटे में आसान और हटाने में भी आसान है दोस्तों ये बहुत ज़्यादा आरम दायक है नरम है लचीला है जो उपचार जो आपकी शरीर पर कई स्थानों पर आप इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्ता ये धोया जा सकता है यानि वॉष्ट किया जा सकता है और रियूस्ट भी किया जा सकता है ये फिर से आप रियूस्ट कर सकते हैं सेम शीट का इस्तिमाल आप कर सकते हैं दोस्ता आपको बताएंगे इस्ट्रेक्शन फॉर यूस सिलिकॉन जेल शीट के बार में दोस्त नहीं छोड़ना चाहिए सीसा के जेल शीट नए और मौझूदा हाइपर ट्राफिक और केलवाइड निशान को का मैनेजमेंट प्रभावी तरह से करते हैं दोस्तों सीसा के जेल शीट का यूज घाव को ठीक होते ही लाल और अबरे वो निशान को बनने से रोकने की टीक किया जा सकता है चाहिए वो सर्जिकल निशान हो, सिजेरियन हो, सैक्शन हो, कास्मेटिक सर्जरी या तिल हटाने से लेकर जलने जैसे अकास्मिक चोटो के निशान हो सीसा के जेल शीट का यूज किया जा सकता है दोस्तों दोस्तों हम आपको बताएंगे रिकमंडेट के एर इसकी आंत्रिक आनोशासित देख भल क्या है पहले दो दिनों के लिए दिन या रात में चार घंटे के लिए सीसा के जेल शीट का इस्तिमाल करें अगले दो दिन के लिए हर दिन या रात में आठ घंटे के लिए सीसा के अरजेल शीट का इस्तेमाल करें प्रिती दिन कम से कम बारा घंटे तक पहनने का समय बढ़ाते रहे अगर संबब हो तो सीसा के अरजेल शीट को प्रिती दिन 24 घंटे पहनना चाहिए दोस्तों सीसा के अजय शीट को दिन में दो बार हलके साबन से साफ करें और अच्छी तरह से धोएं नौन फल्फी टॉवल या फिर हवा में सुखाएं सपाई के लिए डिटेजन का इस्तेमाल करने से बचें क्योंकि इसमें तुचा में जलन हो सकती है सीसा के अजय शीट को सुखाने के लिए कागस जैसे कागस के प्रोडिक्ट जैसे रसोई की तोलियों के इस्तेमाल करने से बचें क्योंकि ये शीट में चिपक सकता है दोस्तों नोट गरम ओसम में या शारी एक्टिविटी के दोरान जहां पसी ना सके आ सकता है सीसा के अरजल शीट को आराम के लिए उसीसा के अरजल शीट को तौचा होगे बीच में संपर्प में बनाये रखने के अधिक बार साफ किया जाना चाहिए सुने शीट करें जैल शीट को फिर से लगाने से पहले निशान और आसपास की तौचा को हलकी साबून से धोया गया हो साफ गरम पानी के से आप शेतर को धोये एक नाउन फलफी तोले से सुखाए जिब सीसा के जैल शीट गिसने लगी है उसे साफ करना मुश्किल हो जाए तो उसे बदल देना चाहिए यह आम तोर पर 28 दिन अबाद होता है दोस्तों रिजल्ट दो महिने में देखे जा सकते है निशान ठिक होने में लगने वाला समय अलग-अलग बिक्तिओं में अलग-लग होगा दोस्तों सीसा के जैल शीट खरीते समय आपको राइट प्रडेक्ट को चूस करना है है गालग अलग साइजस पर डिपेंड उ장ु आफ साइज यान के लाइड चे संटी मीटर से लेके 12 संटी मेटर तक आपके ड्रैसिंग विए सिलिकॉन जल शेट मिलेगीuren से 12 चेंट ते 12 संटी मेटर से 1 06 ज्यल शेट12 से 15 संटी म वन इंजल दोस्तों अगर आपको आनिशेद हैं तो आप खरीबने से पहले अपने फार्मसिस से पूछ सकते हैं दोस्तों मैं आपको बताएंगे प्रक्वेशन यूस कांट्रैक्शन्स दोस्तों कुछ रोग्यों में उबरी हुई तुचा पर दानी देखे गए हैं यह खराफ यह अनहे करती प्रोटक्ट बहुत कसकर लगा जाने की कारण हुआ है दाने दिखाए देए तो सिसर केरश शीट का उपचा समय को बारा घंटे तक कम करें इसके बारा घंटे के बाद आराम करें यदि दाने बने रहते हैं तो इसको यूजबन कर दें अपने हेल्थ सेवा या अपने करें आसपस के तो समाने नहों जाए घापूरी तान ठीक नहों जाए आप इसके इसाओन नकरें दोस्तों अकञी है चोके हो चाह पूछ लगाने कुछ लोगों को जल्दी दोस्ता अगला सवाल है चोत लगने के पास compare कास्मिटिक सरजरी या आकास्मिक छोटे जैसे जलने होने वाल लाव उस्तापै क्मेशन के सीट करने से पहले हमेशा सुनेशित करें गाव पूरी तरहां से बंद हो, खुला ना हो, संकमित गाव पर इसका इस्तेमाल ना करें दोस्तों अगला सवाल है, सीसर के जैरशीट के तुकड़े से अधिक लंबा हो तो क्या तुकड़ों को एक साथ जोड़ सकते हैं दोस्तों हाँ, निशान को ढखने के लिए एक से जादा तुकड़ों को ज़रुवत हो सकती है तो इन्हें एक दूसरे पर ओवर लिप करने के बजाए किनारे से किनारे तक रखा जाना चाहिए दोस्तों अगला सवाल है कि क्यों सीसर के जैरशीट को साफ किया जाए तो दोस्तों समाने ससे के जाए और सीसर के जैरशीट को तचा कि बीच में संपरक बनाये रकने के लिए सीसर के जैरशीट को साफ रकना ही अकल बन्दी है ब दोस्तों महों को बताएं पीचऱ्र और इन स्पेसिफिकेशन्स दोसरा ब्रांट इसके ये ब्रांट जो है इसमेते नेफ्यू का है सुम्ची पकने वाला सिलिकॉन जेल है निशानों के लिए प्रभावी ट्रीटमेंट है जिक हिस्सा में सिध हो चुका है कि 20 साल तक के पुराने निशानों को ये कम कर सकता है लाल उबरे हुए निशानों के उपचार करता है यूज करने में साफ करने में आसान है ड्रेसिंग साइस का 12 सेंटी मिस्टर से 6 सेंटी मिटर है मुलायम आर्म ताय को लगाने में आसान हो टिका हुए और इसका आप पिर से यूज कर सकते हैं एक लुचीला है दिन्या रात यूस करने के लिए बहुत अच्छा है निशाने को नर्म करने में बहुत जादा मददकार है अब और वीडियो के अधिक कर construct के अधिक करते हैं काफी अधिक क्युमल परफाली करने हमाने, गर आपको बाश जान करी दी बखाँ और वाचीं